नमस्कार, Hindi Sahitya Warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, आज का ये वीडियो हमारा रहेगा जो हिमाचल प्रदेश में होने वाला जो पीजीटी हिंदी का एग्ज़ाम है, यानी कि जिसको हम स्कूल लेक्चरर न्यू के नाम से जानते हैं अब, उसका जो सिलेबस है वो एचपीपीएससी के द्वारा अपडेट कर दिया गया है। अच्छी बात यह है कि हमें पता चल पड़ा है अब कि किस तरीके की जो चीज़ें हैं जो आपको इस पेपर में पूछी जाएंगी और कौन-कौन से टॉपिक्स हैं जिनको आपको फोकस करना है, वो इस सिलेबस को देखने के बाद आपको पता लग जाएगा। यहाँ पर देखिए, syllabus for objective type subject aptitude test यानी कि SAT for recruitment to post of lecturer school new in Hindi class third in the department of higher education. This paper will be of two hours duration for hundred marks. The objective type subject aptitude test shall cover following topics. Objective type question रहेंगे और दो पार्ट्स में ये डिवाइड रहेगा। दूसरा पार्ट जो है वो बीएड पोर्शन का है और जो आपका मेन सब्जेक्टिव सब्जेक्ट का जो पार्ट है देखना, जो पार्ट वन है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ से आपको कुछ चीज़ें देखनी है, फिर हम सेकंड पार्ट को देखेंगे। पहले पहले इसको देखते हैं। अब बहुत सारे लोग जो हैं इस सिलेबस को देख के हड़बड़ी में आ गए हैं। बहुत सारे लोगों के मैसेजेस मेरे तक पहुंचे कि सर आपने सिलेबस देखा, नए सिलेबस में बहुत सारी चीज़ें हैं या कुछ अलग ही आ गया। तो मैं आपको यहाँ पर एक चीज़ क्लियर कर दूँ कि मेरे हिसाब से तो यहाँ पर कोई ऐसी नई आपको कोई दूसरी दुनिया की चीज़ तो नहीं भेजी कि आपके लिए बहुत ही नया है। जिन लोगों ने हमारे साथ लाइव क्लासेस लगवाई हैं या जिन लोगों ने लाइव क्लासेस नहीं भी लगवाई हैं, जो हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से ही पढ़ रहे हैं, और जिसने यूट्यूब चैनल के माध्यम से भी नहीं पढ़ा, जो बिल्कुल पहले खुद ही पढ़ रहा था, इनडायरेक्टली आप सब लोगों ने ये चीज़ें जो है वो पढ़ ली हैं। मेरे कहने का मतलब इन शॉर्ट सिर्फ इतना सा है देखना कि ये जो सिलेबस है ये आपको व्यवस्थित करके दिया हुआ है, और व्यवस्थित में भी आप देखेंगे कि जो सिलेबस आपको दिया है पहले भी यही चीज़ें थी, पहले आपको ये सिर्फ पता नहीं थी। हालांकि हमारे पास सिलेबस ही नहीं होता था तो हम अपने पुराने पेपर जो होते थे उनके आधार पर पढ़ते थे और उसी के आधार पर हम देखते थे कि जहाँ जहाँ से जो मेन मेन टॉपिक आए हुए हैं उन्हीं को जो है हमें कवर करना होता था। लेकिन अब क्या हो गया कि अब हमें पता चल पड़ा कि अच्छा ये ये चीज़ें हैं। आप देखेंगे कि जितनी भी आप तैयारियां करेंगे और जो भी चीज़ें आपने की हैं वो सारी की सारी इसी में ही है, आपको कहीं भी दूसरी जगह जाने की ज़रूरत नहीं है। हालांकि अच्छा आपके लिए ये हो गया कि आपको एक पूरा बता दिया कि भाई इन टॉपिक्स को पढ़िए, इनसे आपको प्रश्न बनेंगे। पहले भी यही चीज़ें होती थी, लेकिन पहले हमारे पास इस तरीके से एक फॉर्मेट नहीं होता था कि हमें कौन सी चीज़ें जो हैं वो पढ़नी है। तो इसलिए जो लोग तो घबरा चुके हैं कि भाई ये सिलेबस कहाँ से आ गया, वो क्या हो गया, वो थोड़ा सा खुद को रिलैक्स करें।
ठंडे दिमाग से सोचें, ये वही चीज़ें हैं जो आपने पढ़ी हैं। कुछ चीज़ें एडिशनली इसमें जोड़ी गई हैं जो यूजीसी नेट हिंदी के सिलेबस में रहती हैं और उनको यहाँ पर थोड़ा सा समराइज यानी कि छोटा करके, मतलब उसमें मेन मेन चीज़ें जो हैं वो आपको रखी हैं। कुछ छिटपुट बदलाव हैं इसमें, बाकी ये यूजीसी नेट का ही एक छोटा प्रारूप है, देखना कुछ भी नहीं किया है। और आपने इससे ज़्यादा अगर तैयारियां मतलब पहले से ही की हैं, जहां तक मुझे लगता है जो लोग अभी पीजीटी के लिए पढ़ रहे हैं। अब मैं आपको सिलसिलेवार करके यहाँ से आगे एक एक चीज़ बताऊंगा कि कैसे आपने ये चीज़ें जो है वो ऑलरेडी पहले पढ़ ली हैं। अगर हमारे कुछ लाइव क्लासेस के स्टूडेंट्स जो हैं वो इस क्लास को देख रहे हैं तो उन लोगों को भी पता चल जाएगा कि कहाँ पर हमने ये चीज़ें जो है वो कैसे पढ़ी हैं। इवन आप देखेंगे कि जो लाइव क्लास के स्टूडेंट्स हैं हमारे साथ, उन्होंने व्यवस्थित तरीके से यहाँ पर पढ़ा है। हालांकि उतना व्यवस्थित तरीके से मैं समझता हूँ कि अभी यहाँ पर ये नहीं है, जैसे कि हम हमारा एक अपना एक जो फॉर्मेट है कैसे हम इसको पढ़ते हैं, ठीक है, उस तरीके से आप देखेंगे तो आपको ये ज़्यादा ईजी जो है वो और बेहतर लगेगा और आप इंजॉय करेंगे इस सिलेबस को, ज़्यादा मुश्किल नहीं है। बी फ्री एंड रिलैक्स्ड रहिए, एग्ज़ाम नज़दीक आने वाला है, बस उस पर फोकस कीजिए। जो भी ये टॉपिक हैं ये मैं आपको बता देता हूँ कि बहुत आसान टॉपिक हैं, ज़्यादा मुश्किल नहीं है। और अगर किसी को बहुत ही ज़्यादा परेशानी या दिक्कत लग रही है तो आप हमें व्हाट्सएप के साथ जो है हमारे साथ जुड़ सकते हैं और बता सकते हैं कि आपको कौन सी समस्या जो है किस टॉपिक के ऊपर आ रही है। डेफिनेटली जो हम आपको अच्छे से तरीके से बता देंगे, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर लिखा है, देखिए ये तीन चार पार्ट्स में इन्होंने डिवाइड किया है। पहला भाग जो है वो है आपका, यहाँ पर लिखा हुआ है देखिए हिंदी साहित्य का इतिहास, जो पहली चीज़ है, ठीक है। तो हिंदी साहित्य के इतिहास में कौन सी चीज़ है यहाँ पर, प्राचीन और मध्यकालीन हिंदी साहित्य इतिहास। ये आपने पहले भी पढ़ा था, अब भी पढ़ना पड़ेगा। क्या नया है इसमें? कुछ भी नया नहीं है। आप पहले भी साहित्य इतिहास लेखन पढ़ते थे कि सबसे पहले तासी ने लिखा, उससे भी पहले आप पढ़ते थे कि भाई पहले आधारभूत स्रोत ग्रंथ रहे हैं, साहित्य इतिहास दर्शन रहे हैं, वो आपने पहले भी पढ़े, अब भी पढ़ने पड़ेंगे, नई चीज़ कुछ भी नहीं हुई है यहाँ पर। इसके बाद यहाँ पर देखिए इतिहास लेखन परंपरा, काल विभाजन, नामकरण, ये आप शुरुआत में भी देखते थे, अब भी देखना पड़ेगा। दूसरा पार्ट इसका क्या है, आदिकाल, पृष्ठभूमि, उसकी प्रमुख साहित्यिक प्रवृत्तियां, ये पहले भी थी अब भी हैं, इसमें नया क्या है? पूरा का पूरा आदिकाल आपको देखना पड़ेगा। यहाँ पर देखिए सिद्धनाथ, रासो, जैन, प्रमुख कवि रचनाएं, <clears throat> खुसरो, सारा कुछ पहले की तरह ही है, कोई भी इसमें एडिशनली नहीं है नया, ये चीज़ें आपने पहले ऑलरेडी पढ़ी हुई हैं। फिर उसके बाद दूसरे नंबर पर यहाँ पर क्या आया, इसके बाद आया भक्ति काल, तीसरे नंबर पर भक्ति काल जिसको हम पूर्व मध्यकाल कहते हैं।
भक्ति काल के उदय के कारण पहले भी पढ़े आपने, अब भी पढ़ रहे हैं, कोई नई बात नहीं है। प्रमुख संप्रदाय ये हमने लाइव क्लास में भी पढ़ाए हैं, हर जगह देखे हैं, आपने भी पढ़े हुए हैं, ठीक है। भक्ति काल के जितने भी संप्रदाय हैं, चाहे वो कृष्ण काव्य के हैं, चाहे वो आपके मेन जो चार संप्रदाय हैं, ठीक है। उसके बाद संत है, सूफी है, राम है, कृष्ण काव्य है, वही चीज़ें हैं, कोई भी नया नहीं है अभी फिलहाल, ठीक है। इसके बाद देखिए चौथा जो है वो उत्तर मध्यकाल यानी कि रीतिकाल है। रीतिकाल के कारण आपने पहले भी पढ़े, रीतिकाल के कवि जो है वो आचार्य थे या क्या थे। रीतिबद्ध, रीतिसिद्ध, रीतिमुक्त तीनों धाराएं हैं। उसके बाद आधुनिक काल देखिए, जो दूसरा पार्ट है इसका देखना। आधुनिक काल का पद्य जो साहित्य है, यहाँ पर आपको भारतेंदु युग से लेकर के कहाँ तक दिया है, समकालीन हिंदी कविता तक। भारतेंदु, महावीर, छायावाद, छायावादोत्तर, समकालीन हिंदी कविता, ये चीज़ें आपने पहले पढ़ी हुई हैं। मतलब जो आप हिंदी साहित्य के इतिहास पढ़ते हैं आधुनिक काल तक, वो सारा का सारा है यहाँ पर, कुछ भी नया नहीं है। ये एक पोर्शन हो गया, ठीक है, यहाँ तक तो सारी चीज़ें पढ़नी पड़ेगी। अब दूसरी चीज़ क्या है, दूसरा है देखिए आधुनिक गद्य साहित्य। अब गद्य साहित्य को देख के यहाँ पर ये आपको इन्होंने व्यवस्थित किया, सिर्फ व्यवस्थित का मतलब है कि आपको बताया, आप पहले भी इनको पढ़ते थे, आप हिंदी उपन्यास पहले भी पढ़ते थे, आप हिंदी निबंध जो है वो पहले भी पढ़ते थे, आप जो है गद्य विधाओं को पहले भी पढ़ते थे, आप जो है नवजागरण आंदोलन आप पहले भी पढ़ते थे, ठीक है। हिंदी उपन्यास के साथ साथ हिंदी नाटक का उद्भव और विकास, नाटक से भी पहले भी प्रश्न आते थे, अब भी आएंगे, क्या नया हो गया, ठीक है। हिंदी निबंध का उद्भव और विकास सारे ही पढ़ने पड़ेंगे, कुछ भी आपको छोड़ना नहीं पड़ेगा। हिंदी आलोचना को पढ़ना पड़ेगा, ठीक है, ये यहाँ पर बोला है, ठीक है। अन्य गद्य विधाएं, रेखा चित्र संस्मरण, ये आप, आपके पास पहले भी थी, अब भी रही, ठीक है। स्त्री विमर्श, दलित विमर्श, दलित कविताएं, स्त्री से संबंधित कविताएं आपने पहले भी पढ़ी, अब भी देखनी पड़ेंगी, कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं है, यानी कि जो साहित्य है, है ना। हिंदी की पत्र पत्रिकाओं से प्रश्न आपको पहले भी आते थे, अब भी आएंगे, यहाँ तक बिल्कुल सब कुछ स्मूथ चल रहा है, ठीक है। अब देखिए इसका सेकंड पार्ट ये बोल रहा है कि साहित्य शास्त्र एवं साहित्यालोचन, यानी कि काव्यशास्त्र। पीजीटी के पेपर में काव्यशास्त्र से संबंधित प्रश्न जो है पाश्चात्य से कम आते थे, भारतीय से ठीक ठाक आते थे। आपने पुराना पेपर अगर देखा होगा, लगभग सात आठ क्वेश्चन जो है आपको पाश्चा-, भारतीय काव्यशास्त्र से पीछे वाले पेपर में पूछे गए हैं। तो ये भी वही चीज़ है। देखिए यहाँ पर काव्य लक्षण, काव्य हेतु, काव्य प्रयोजन, काव्य प्रकार, पहले भी आपको इन्हीं, इन्हीं चीज़ों से प्रश्न आते थे, अब भी आएंगे, ठीक है। पहले भी आपने इनको पढ़ा था, अब आपको इसका रिवीजन ही करना है और कुछ नया नहीं पढ़ना है। नया जो पढ़ना है वो मैं आपको बता दूंगा कि कौन सी चीज़ें जो है यहाँ पर नए के लिए आपके लिए बोला गया। यहाँ पर देखिए जितने भी संप्रदाय हैं, छह संप्रदाय वही बोले हैं, रस, अलंकार, रीति, वक्रोक्ति, ध्वनि, औचित्य, ये सारे संप्रदाय हैं, ठीक है। छह के छह संप्रदाय पढ़ने पड़ेंगे। इसके बाद यहाँ पर पाश्चात्य काव्यशास्त्र है। इवन पाश्चात्य काव्यशास्त्र आपको और ज़्यादा अच्छे से करके दे दिया कि आपको क्या-क्या पढ़ना है। प्लेटो को पढ़ना है, अरस्तु को पढ़ना है, लोंजाइनस को पढ़ना है। पहले आपके पास पाश्चात्य काव्यशास्त्र को पढ़ने की कोई दिशा ही नहीं होती थी, चाहे वो एलटी कमीशन हो, चाहे वो आपका पीजीटी हिंदी हो। पीजीटी हिंदी में पहले पाश्चात्य काव्यशास्त्र से प्रश्न ही नहीं पूछते थे, एक दो प्रश्न पूछते थे। ये आप कह सकते हैं कि उसके लिए भी आपको पहले पढ़ना तो पड़ता ही था, दो प्रश्न के लिए आप छोड़ते तो नहीं थे उसको, ठीक है। तो यही चीज़ है कि अब आपको पाश्चात्य काव्यशास्त्र जो है वो बहुत व्यवस्थित और बिल्कुल स्पष्ट कर दिया इन्होंने कि ये ये चीज़ें पढ़िए, इससे बाहर जाने की जरूरत नहीं है। लेकिन इसका मतलब ये भी नहीं है कि आपको जो है कुछ चीज़ें यहाँ पर रखी हुई हैं देखना, वही आपको पढ़ना पड़ेगा पाश्चात्य काव्यशास्त्र, ये बात आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है। मतलब आप प्लेटो के बारे में काव्य के सिद्धांत जो भी इसके रहे, चाहे अनुकरण रहा चाहे कुछ और रहा, वो देखना पड़ेगा। प्रेरणा का सिद्धांत हो गया, ठीक है। फिर अरस्तु है, इसके अनुकरण त्रासदी विरेचन सिद्धांत, ये हमेशा पहले भी रहे हैं अब भी रहेंगे। अब एक चीज़ ध्यान रख लेना, जब भी पेपर आपका चेंज होता है, जब पेपर चेंज होने का मतलब सिलेबस चेंज होता है, तब हमेशा जो है एग्जाम जो है वो सामान्य रखा जाता है। पहली प्रायोरिटी आपकी ये होनी चाहिए कि आपको अपना जो सिलेबस है वो पूरा का पूरा कंठस्थ होना चाहिए। आप यूजीसी नेट के पुराने एक्सपीरियंस को देखेंगे, वहाँ पर क्या हुआ, जब 2017 के आसपास जो है एग्जाम चेंज हुआ, ये पैटर्न चेंज हुआ, तो उस वक्त जो है सिलेबस से ही लगभग चार पांच क्वेश्चन जो है वो डायरेक्ट प्रश्न पूछे गए थे। जैसे मान लीजिए यहाँ से अगर आपको प्रश्न पूछा गया कि त्रासदी का जो सिद्धांत है ये किसने दिया था, तो यहाँ पर आपको पता होना चाहिए कि अरस्तु ने कहा है। आपको प्रश्न ऐसा पूछा जा सकता है कि भाई निर्व्यक्तिकता के सिद्धांत के प्रवर्तक जो है वो कौन रहे हैं, किसने निर्व्यक्तिकता का सिद्धांत दिया, तो आपको टी एस इलियट याद रख लेना है। जिस बच्चे ने, जिस स्टूडेंट ने सिर्फ अपना सिलेबस भी कंठस्थ कर लिया ना, एटलीस्ट उसको चार पांच प्रश्न आ जाएंगे और उसको एक आइडिया भी हो जाएगा कि क्या जो है पेपर में पूछा जा सकता है फर्स्ट बारी में। तो जो लोग डर रहे हैं उनके लिए तो मैं यही कहूँगा, पहले पहल अपने सिलेबस को समझिए। इनमें से आधी से ज़्यादा चीज़ें आपने ऑलरेडी पढ़ के रखी हैं, बेसिक चीज़ें अभी पूछेंगे, उन्हीं चीज़ों को फोकस किया जाता है। बात ये भी आपको ध्यान में रख लेनी है कि नेगेटिव मार्किंग है और आपकी नौकरी का एग्जाम है और क्लास थर्ड का एग्जाम है, ये भी आपको साथ में ध्यान लेके चलना है। ऐसा नहीं है कि यूजीसी नेट के कुछ टॉपिक्स आपको जोड़ दिए तो इसका मतलब है कि यूजीसी नेट के लेवल का आएगा, नहीं। आपको जो है बेसिक चीज़ों को फोकस किया जाएगा कि आप क्या इन चीज़ों को जानते हैं, क्या आपने ये सिद्धांतों के बारे सुना है, या फिर आपको पता है कि कौन सा सिद्धांत किसने चलाया है, या फिर पता है आपको कि कौन सी कहानी, कौन सा उपन्यास जो है वो किसका है, ठीक है। ये चीज़ें आपको फोकस करनी है। पहली बारी पेपर में हमेशा जो है वो सामान्य प्रश्न रहते हैं, एकदम से टफ एग्जाम नहीं पूछा जाता, क्योंकि सिलेबस अभी चेंज हुआ है तो अभी तो इसको आ, आपको पढ़ने के लिए टाइम भी लगेगा, वो ये आयोग भी जानता है, तो इसका मतलब अभी आपके पास समय भी है, ठीक है। थोड़ा सा टाइम आपके पास अभी है एग्जाम से पहले, तो वो फोकस कीजिए और जितनी भी चीज़ें हैं देखना सामान्य बातें, उनको पहले क्लियर कीजिए, फिर बाद में आप डिटेल में जाएंगे तो डेफिनेटली आपके लिए अच्छा हो जाएगा। इसमें घबराने की कोई भी बात नहीं है। मैं आपको बिल्कुल आ, मतलब एक जिसको कहते हैं ना कि एक्सपेरिमेंटल ट्रुथ है ये, कि आप जो है बिल्कुल आसानी से आराम से जो है इन चीज़ों को करिए, आपको हड़बड़ाने की ज़रूरत नहीं है, सामान्य चीज़ें पढ़ के जाइए, आपके लिए वही चीज़ें ठीक रहेगी, ठीक है। इसके बाद देखिए रिचर्ड्स का मूल्य सिद्धांत है, यानी कि आपको यहाँ पर कुछ जो है प्राचीन लेखक लगाए हैं, कुछ आधुनिक लेखक लेखक जो है यहाँ पर लगे हुए हैं, इन्हीं को आपको देखना है। फिर दूसरा पार्ट यहाँ पर पाश्चात्य काव्यशास्त्र में जो विविध वाद हैं इनको पढ़ना है। एलटी कमीशन के लिए आप ऑलरेडी इनको पढ़ते थे। अब जो लोग ये कहेंगे कि हमारा तो एलटी कमीशन था नहीं, तो वो तो बेवकूफ़ी है, क्योंकि जिसने पी ग्रेजुएशन में हिंदी पढ़ी है या जिसने एमए किया है तभी तो वो पीजीटी दे रहा है ना, तो इसका मतलब ये है कि आप एलटी कमीशन के लिए भी तो पढ़े ही होंगे। ये चीज़ आप पहले भी पढ़ते थे, वहाँ यहाँ पर भी पढ़नी पड़ेगी। मार्क्सवाद, मनोविश्लेषणवाद, देखिए इससे कुछ भी नहीं, मैं तभी बोल रहा हूँ मार्क्सवाद के प्रवर्तक, मनोविश्लेषणवाद के प्रवर्तक, जितनी भी ये यहाँ पर चीज़ें दी हैं इनके प्रवर्तक थोड़े से पढ़ना, ठीक है। कौन कौन से लेखक जो हैं वो इन विविध वादों के अंतर्गत आते हैं वो चीज़ आपको पढ़नी है। इससे ज़्यादा डिटेल में आपको जाने की अभी ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि इससे ज़्यादा डिटेल तो यूजीसी नेट में भी नहीं पूछते यहाँ से। और मैंने पहले भी बोला कि ध्यान रखना कि ये आपका क्लास थर्ड का है, ठीक है। और आपका जो एच पी पी एस सी में जो पेपर रहता है, देखना आपका जो असिस्टेंट प्रोफेसर का, तो वो तो क्लास वन का है, तो उस पेपर को आप देखेंगे तो आपको खुद पता लग जाएगा कि किस लेवल का पेपर आएगा। तो वो पुराने पेपर देख लेना कॉलेज कैडर के, वहाँ से आपको आइडिया हो जाएगा कि आपको किस स्तर के प्रश्न जो है यहाँ पर पढ़ने हैं, ठीक है। और दूसरी चीज़ यहाँ पर इसके बाद जो अगला टॉपिक आत, आता है आपके लिए वो है हिंदी भाषा और उसका विकास। पहले पहले क्या होता था कि ये टॉपिक सबसे पहले होता था, इन्होंने इसको थोड़ा सा नीचे ले गया ये भाई, हालांकि होना तो यही चाहिए था कि भाषा सबसे पहले हो जानी चाहिए थी, फिर इतिहास आना चाहिए था। चलिए कोई बात नहीं, इन्होंने जैसे तीसरे नंबर पर रखा है, आप तीसरे नंबर पर पढ़ लीजिए इसको, उसमें क्या दिक्कत है, ठीक है। आप अपने हिसाब से इसको पहले से पढ़ना चाहें तो वो आपकी इच्छा है, ठीक है। तो यहाँ पर ये क्या कह रहे हैं देखना, इसमें हिंदी भाषा और उस, उसका उद्भव और विकास पहले भी था, अब भी है, नया कुछ नहीं हुआ, यहाँ भी नया नहीं है। तो हिंदी की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि आप पहले भी पढ़ते हैं कि हिंदी के इतिहास से आप देखेंगे कि 500 ईस्वी पूर्व से लेकर के आज तक हिंदी का जो है लगातार विकास ही हो रहा है, तो वही तो आप पहले भी पढ़ते थे, ठीक है। सबसे पहले आप देखते हैं कि दारा के अभिलेखों में मिलता था हिंदी शब्द जो है हिंदू शब्द के लिए प्रयुक्त होता था, सिंधु के लिए, ठीक है। धीरे धीरे वो आगे बढ़ा वैसे वैसे, ठीक है। फिर वो जो है आपका कहाँ पर हम पहुँचे, संस्कृत में पहुँचे, संस्कृत से आपका वैदिक संस्कृत, लौकिक संस्कृत, पाली, प्राकृत, अपभ्रंश, ये सारा जो विकास क्रम है यही तो है, इसमें और कुछ नहीं है, ठीक है। ये सारी चीज़ें यहाँ पर दी हुई है। देखिए मध्यकालीन भारतीय आर्य भाषाएं, जो आपका आधुनिक भारतीय आर्य भाषाएं, ठीक है। हिंदी का भौगोलिक विस्तार जो है, इसमें इन्होंने मुख्य रूप से यहाँ पर बोला, देखिए मैंने पहले भी कहा है, जो हमारी लाइव क्लास में थे उस वक्त ही मैंने बता दिया कि खड़ी बोली, ब्रज और अवधि, इन तीनों को पूछते हैं, इनको ध्यान में रख लेना, और यही बात यहाँ पर आ भी गई देखिए, ठीक है। यानी कि जो नेट का सिलेबस है उसकी चीज़ें आपको रखी हैं, पर आपको पहले से पता था कि हम ऑलरेडी पढ़ते हैं पहले से, ठीक है। अब हिंदी के विविध रूप, बहुत सारे लोग जो है इसको देख के ही परेशान हो गए कि हिंदी, उर्दू, दक्षिणी हिंदुस्तानी ये भी पढ़ना पड़ेगा क्या? ये आपने पहले पढ़ लिया है कि हिंदी जो है वो उर्दूमयी हिंदी कब हुई, दक्षिणी हिंदी कब बनी और हिंदुस्तानी उसको किसने कहा, ये सारी चीज़ें जो है आपने पहले देखी हैं। अब यहाँ पर थोड़ा सा इन्होंने और चीज़ें ऐड कर दी। अब ये चीज़ें जो हैं ये आपको ग्रामर में ऑलरेडी लगी हुई हैं, ठीक है। हिंदी भाषा का जो स्वनिम व्यवस्था है ये यूजीसी नेट में भी है, यहाँ पर यूजीसी नेट से एक या दो प्रश्न भी नहीं आते हैं ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है। तो यहाँ पर भी ज़्यादा कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है आपको। आप चाहें तो इसको व्याकरण से संबंधित वाले पोर्शन में रख रख सकते हैं फर्स्ट पेपर में, तो वहाँ पर आपको फर्स्ट पेपर की तैयारियाँ यहीं से ही हो जाएंगी अगर यहाँ से आप इसको देख रहे हैं तो। उपसर्ग प्रत्यय, ठीक है, ध्वनियों का वर्गीकरण, ठीक है, लिंग वचन कारक, संज्ञा सर्वनाम विशेषण क्रिया, हिंदी वाक्य रचना, इंपॉर्टेंट है ये टॉपिक, ठीक है। ये आपका थोड़ा सा ग्रामेटिकली जो चीज़ें हैं वो यहाँ पर रहेंगी। उसके बाद अब बाद है हिंदी भाषा प्रयोग के विविध रूप, राजभाषा, राष्ट्रभाषा, यानी कि भाषा के जो रूप हैं वो आपको देखने हैं। फिर संचार और हिंदी है, ठीक है, कंप्यूटर और हिंदी है, ये उतना ज़्यादा ज़रूरी नहीं है, यहाँ से आज तक प्रश्न नहीं बना है, नेट में भी नहीं यहाँ से आया कोई क्वेश्चन। हाँ, ये जो दो टॉपिक क्लास में बचे हैं भाषा वाले, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इनको याद रखने की ज़रूरत होगी, यानी कि इनको डिटेल से आपको थोड़ा सा पढ़ना पड़ेगा। हिंदी के संवैधानिक स्थिति, आप पहले भी पढ़ते थे कि अनुच्छेद में 343 से 351 तक के जो अनुच्छेद है वो हिंदी भाषा से संबंधित हैं। हमेशा यहाँ से प्रश्न आया हुआ है, आपको पता होना चाहिए संविधान में जो है कितनी भाषाओं को मान्यता प्राप्त है, कौन सी अनुसूची है, सारी चीज़ें हैं, वही है हिंदी की संवैधानिक स्थिति, और क्या है, नहीं है ना। और देवनागरी लिपि, इसमें कुछ विशेषताएं और इसकी जो शुद्ध शुद्धता है या इसकी जो मानकीकरण की चीज़ें यहाँ पर बताई गई है कि देवनागरी लिपि में सुधार करने के लिए कौन कौन से काम जो किए गए थे, ये भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो इनको आपको देखना है। ये था आपका जो पहले से चला आ रहा था। आप ये मान के चलिए कि लगभग 60% आपका ये रहेगा और 40% जो है आपका इसके बाद का रहेगा, जो सब लोगों को डर लग रहा है, सरदर्द बना हुआ कि भाई ये क्या आ गया नई चीज़ें, ठीक है। इसको देख लेते हैं। अब इसमें क्या है, ये यूजीसी नेट का एक छोटा प्रारूप है, यानी कि उसकी कुछ चीज़ें निकाल के आपको संक्षिप्तीकरण किया है। अब यूजीसी नेट में यहाँ पर आप देखेंगे कि वहाँ पर भक्ति काल, यहाँ पर भक्ति काल से शुरुआत हुई है, देखना, भक्ति एवं रीति काल। यहाँ लिखा है हिंदी साहित्य के अध्ययन हेतु निर्धारित कुछ प्रमुख रचनाएं। अब यहाँ पर कुछ स्पेसिफिक रचनाएं ऐसी दी हैं जिनको आपको ये बोला है कि आपको बारीकी से उनको, उनके बारे में जानना है, उनके बारे में समझना है। पहले क्या था, पहले था ऑल ओवर मोटे तौर पर आपको पूरा हिंदी साहित्य के इतिहास में जानना था कि हिंदी साहित्य के इतिहास में क्या-क्या चीज़ें हैं। लेकिन यहाँ पर आपको क्या बोला अब इन्होंने, यहाँ पर कुछ स्पेसिफिक रचनाएं दे दी गई, ठीक है, और इन रचनाओं को बोला गया कि भाई इनसे आपको थोड़े बहुत प्रश्न जो हैं एक्स्ट्रा आ सकते हैं। तो पहले वाला जो पोर्शन था उससे 60 क्वेश्चन, और यहाँ से मान के चलिए कि आपको 40% जो आपका पेपर रहेगा वो इनसे बनेगा। अब बहुत सारे लोग बोलेंगे कि भाई यहाँ पर कबीर, जायसी, तुलसी, सूर, मीरा और बिहारी एंड घनानंद, ये हैं रखे हुए हैं देखना, ठीक है। तो बहुत सारे बच्चे क्या परेशान हैं कि भाई इतने सारे पद पढ़ने पड़ेंगे, इतनी सारी चीज़ें पढ़नी पड़ेंगी, तो इतना भी नहीं है। मैंने पहले भी कहा था कि पहली बारी में इतना भी नहीं पूछा जाता। यूजीसी नेट में 2017 से लेकर के आज तक यही टॉपिक रहे हैं देखना। कभी कभार कुछ एक प्रश्न पूछते हैं, व्याख्या से संबंधित प्रश्न कम रहते हैं, सिर्फ ऐसे प्रश्न कई बार आ जाते हैं जैसे यहाँ पर लिखा है देखना जायसी ग्रंथावली, सिर्फ इतना सा प्रश्न आ जाएगा कि भाई इसके संपादक कौन है, या मानसरोदक खंड जो है वो किस उसका है, आपके रचना का है, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको पता रखनी है ज़्यादा। पहले पहले आपको तभी मैं कह रहा था कि आपको सिलेबस का पता होना चाहिए कि भाई संपादित किसने किया किस रचना को। नागमती वियोग खंड जो हिंदी साहित्य की अनुपम निधि है, ये महत्वपूर्ण है, ठीक है। नागमती वियोग खंड में क्या क्या चीज़ें वर्णित हैं, थोड़ा बहुत ये चीज़ आपको याद रख लेनी है। एकदम से आपको व्याख्या, एकदम से आपको इसके बीच के जो भावार्थ हैं वो नहीं पूछ लिए पूछे जाएंगे, क्योंकि इतना आयोग भी जानता है कि इतने कम समय में जो है इतने डिटेल तरीके से कोई भी बच्चा जो है वो इन सब को कवर अप नहीं कर पाएगा। आपको तो फिर भी कम दिया गया है। यूजीसी नेट वालों के पास तो इतना सिलेबस रहता है कि छः महीने में अगर वो लगातार भी उसकी तैयारियां करेगा ना एक सिस्टमेटिक तरीके से, तो एकदम से वो सिलेबस तब भी ख़त्म नहीं होगा, जो मतलब फ्रेश होगा जो जारी कर रहा होगा, ठीक है। तो पहली चीज़ तो ये ध्यान रखें कि इस सिलेबस को देख के डरना नहीं है। ये आपको पूरा पहले अपने दिमाग में छपवाना है कि भाई कौन से आपको ग्रंथ लगा हुआ है और उस ग्रंथ के संपादक कौन हैं और उसमें कौन-कौन से खंड हैं जो हमारे पास हैं, क्योंकि आधे से आधे प्रश्न तो ऐसे ही बनते हैं कि देखना कि कौन सा खंड कौन सा भाग इसमें है कौन सा नहीं है। तो पहली प्रायोरिटी ये होनी चाहिए कि आपको अपना पता होना चाहिए कि हमारे सिलेबस में क्या-क्या चीज़ें शामिल हैं, ठीक है। तो पहली चीज़ यहाँ पर भक्ति और रीतिकालीन जो हिंदी काव्य है वो कौन पूछा गया है। देखिए बड़े जो नाम हैं कबीर, जायसी, तुलसी, सूर, भक्तिकाल के चारों स्तंभ हैं। इन चारों स्तंभों की कुछ ग्रंथावली, कुछ रचनाएं हैं, उनके कुछ अंश आपको दिए हैं। जैसे कबीर के सौ पद दिए हुए हैं, ठीक है, और पद्मावत के दो खंड दिए हैं, मानसरोदक खंड और नागमती वियोग खंड, ठीक है। ये नेट में भी है कबीर वाला, नागमती वियोग खंड कबीर वाला है। यहाँ पर मानसरोदक खंड इन्होंने थोड़ा सा एडिशनली ऐड कर दिया, हालांकि आदिकालीन नहीं रखे हैं। यूजीसी में क्या था कि यूजीसी में आदिकाल के कवियों की भी कुछ जो रचनाएं हैं वो रखी हैं, जैसे पृथ्वीराज रासो का कुछ खंड रखा है, लेकिन यहाँ पर आपको नहीं है वो, ठीक है। उत्तरकांड नेट में भी है, यहाँ पर भी है, ठीक है। सूरदास का भ्रमर गीत सार ये भी है, और यहाँ पर देखिए पचास पद इसके लगे हैं। मीराबाई विश्वनाथ त्रिपाठी ने जिसको संपादित किया था, देखना मीराबाई की जो पदावली हैं इसके बीस पद हैं, ठीक है, और पचास पद जो है बिहारी सतसई के हैं, ठीक है, और घनानंद कवित के जो है वो तीस पद हैं। ये आपको देखने हैं, ठीक है। ये ज़्यादा नहीं है, बिल्कुल आसानी से आपको इनको समझ में आ जाएगा। यहाँ से आप मान के चलिए कि आपको जो है एक दो प्रश्न ही बनेंगे, ज़्यादा प्रश्न नहीं बनेंगे, और जो बनेंगे वो मेन मेन प्रश्न ही बनेंगे, ज़्यादा डिटेल से डीप से जाने की जरूरत नहीं है। फिर आधुनिक काल में आ जाइए, ये जितनी भी चीज़ें हैं ये भी नेट में ही हैं, कुछ भी नया इन्होंने अपने हिसाब से मतलब कुछ कुछ चीज़ें जोड़ी हैं, ज़्यादा इतना कोई आपने एच पी आपको एच पी पी एस सी ने नहीं दे दिया गया कि आपको पूरा कायाकल्प कर दिया, ऐसा नहीं है, ठीक है। तो अब ये भी संभावनाएं नहीं कि आपको यहाँ से प्रश्न बनेंगे ही बनेंगे, ये ध्यान रख लेना, ठीक है। अब आपको अपनी तैयारियां जो है वो वैसे ही करनी है, जो आपका मेन चीज़ें हैं उनको देखना है अच्छे से। मैथिली शरण गुप्त, साकेत और नवम सर्ग। अब इसका मतलब ये नहीं है कि मैथिली शरण गुप्त से और चीज़ें नहीं पूछेंगे, डेफिनेटली पूछेंगे, ठीक है। साकेत और नवम सर्ग को इन्होंने बोला कि इनको थोड़ा सा आपको सीमित कर दिया कि भाई इन चीज़ों को थोड़ा सा पढ़ लेना, और ये भी याद रखना, हो सकता है आपको ऐसा प्रश्न पूछे कि साकेत किसकी रचना है, पहले पहले इतना ही प्रश्न आ सकता है, या फिर पूछा जा सकता है कि भाई साकेत में जो है कौन सी मेन चीज़ है, सर्ग कितने हैं, ऐसी चीज़ें रहेंगी, ठीक है। तो ये ध्यान रख लेना, यहाँ पर कौन सा आपको दिया, नवम सर्ग दिया साकेत का, याद रख लेना। जयशंकर प्रसाद का जो कामायनी है उसका श्रद्धा और आनंद सर्ग, दो सर्ग लगाए हैं, सारी की सारी कामायनी जो है नहीं है। तो आपको प्रश्न ऐसा पूछा जा सकता है कि कामायनी के सर्गों में कौन सा है कौन सा नहीं है, तो ध्यान ये रख लेना कि श्रद्धा और आनंद तो गलत करना ही नहीं है क्योंकि आपके पाठ्यक्रम में है, बाकी चीज़ें और हैं वो भी याद रखनी पड़ेगी। बहुत सारे स्टूडेंट सोचेंगे कि अब कामायनी के दो ही सर्ग पढ़ने हैं, पढ़ने इन दो को थोड़ा सा डिटेल्स में पढ़ना है, बाकी जो आपके जो और सर्ग हैं तेरह सर्ग, उनका नाम भी पता होने चाहिए, ठीक है, वो यहाँ पर है देखना। इसलिए मैं कह रहा था कि हो सकता है यहाँ से आपको प्रश्न ना भी पूछें और हो सकता है कि यहीं से ही पूछें, दोनों संभावनाएं है ना, तो आपको और भी चीज़ें पढ़नी है, क्योंकि पीछे हमने जो देखा हिंदी साहित्य के इतिहास में जो भारतेंदु युग, द्विवेदी युग, छायावाद युग वहाँ पर था ना, तो वहाँ तो आपको सारी चीज़ें ही पढ़नी पड़ेंगी, तो ये भी ध्यान रखिएगा, क्योंकि यूजीसी नेट के जो एक्सपीरियंस हैं वो, वो यही कहते हैं। बहुत सारे बच्चे जो है सिर्फ इन्हीं कविताओं को, इन्हीं रचनाओं को पढ़ के जाते हैं और फिर बोलते हैं कि वो तो हुआ ही नहीं, जो हमने पढ़ा वो आया नहीं, मतलब जो हमने देखा था कि भाई सिलेबस वो था नहीं। तो क्योंकि इन्होंने पहले स्पष्ट कर दिया है कि पहले आपको हिंदी साहित्य इतिहास की संपूर्ण जानकारी का, चाहे वो गद्य की चाहे पद्य की, वो होनी चाहिए। ये तो निर्धारित रचनाएं हैं जो इन्होंने निर्धारित किया है कि इनको भी अच्छे से पढ़ लीजिए, क्या पता इनसे भी आपको प्रश्न जो है वो बन जाए, ठीक है। राम की शक्ति पूजा, सरोज स्मृति निराला की पहले भी नेट में भी थी, अब भी हैं। इनको आप पहले भी पढ़ते थे, सरोज स्मृति से आपने पहले भी देखा था, अब भी देखेंगे तो उसमें नया क्या चीज़ आ जाएगी, कुछ भी नया नहीं आएगा, आपको बस ये तथ्य जो है वो जानने हैं। परिवर्तन कविता लंबी कविता है, नौका विहार है, ठीक है। सुमित्रा नंदन पंत की आपने पहले भी पढ़ी है, अब भी पढ़नी पड़ेगी। पंत के बारे में आपने पहले भी विस्तार से पढ़ा कि पंत का सामान्य परिचय क्या है, पंत जो है किस प्रकार के लेखक है, किस युग के हैं, पंत ने किस पत्रिका का संपादन किया, पंत के ऊपर किस दर्शन का प्रभाव रहा, ये सारी चीज़ें तो आपने पहले भी पढ़ी, लेकिन अब बोल रहा है कि परिवर्तन और नौका विहार को थोड़ा सा ढंग से पढ़ लेना भाई, है ना, हम इनसे भी प्रश्न आपको डालेंगे, ठीक है। तो यही चीज़ है, आपको एक्स्ट्रा नहीं देखना है, है ना। आगे क्या आता है, आगे बोल रहा है भैया कि महादेवी वर्मा की बहुत सारी कविताएं लगा दी आपको पाठ्यक्रम में, इतनी तो नेट में भी नहीं है, ये पता नहीं क्यों महादेवी वर्मा से प्रेम है ज़्यादा। मैं नीर भरी दुख की बदली बीन भी हूँ मैं तुम्हारी रागिनी हूँ, ये तो नेट में भी है। यह दीप, यह मंदिर का दीप अकेला नीरव इसे जलने दो, ये भी बड़ी इंपॉर्टेंट है देखना, ये भी उसमें नेट में है।
फिर विकल हैं प्राण मेरे, जो तुम आ जाते एक बार, ये एक्स्ट्रा लगा दिया यहाँ पर, ठीक है। रामधारी सिंह दिनकर का उर्वशी है, ये तृतीय अंक है इसका सिर्फ, है ना। नागार्जुन अकाल, उसके बाद शासन की बंदूक, मनुष्य हूँ, ये नई कविता यहाँ पर ऐड कर दी, बाकी दोनों नेट में है। अज्ञेय की कलगी बाजरे की असाध्य वीणा, इंपॉर्टेंट कविताएं हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट कविताएं इसकी देखना, यहाँ से प्रश्न बनने की संभावना है। अंधेरे में ब्रह्म राक्षस मुक्तिबोध की कविता है, अंधेरे में ज़्यादा अच्छे से पढ़नी है, डेफिनेटली यहाँ से आपको इसकी पंक्तियां भी पूछता है और इसके खंड भी पूछते हैं कि कितने भागों में है ये, ये भी आपको याद रख लेनी है। अंधेरे में को लेकर के हमने पहले भी पढ़ा है, देखना मुक्तिबोध की जो रचना है और इसको लेकर के आलोचकों ने जो मत दिए हैं वो आपने पहले से ऑलरेडी पढ़ के रखे हैं। भवानी प्रसाद मिश्र की सतपुड़ा के जंगल, बुनी हुई रस्सी और त्रिकाल संध्या है। धूमिल की अकाल दर्शन, रोटी और संसद, मोचीराम है, ये आपने पढ़ी हुई है ऑलरेडी, पहले से आपने इनको देखा हुआ है, ठीक है। तो इन चीज़ों को आप एक बार देखिए और आपका काम जो है मेरे हिसाब से आसानी से हो जाएगा, कोई ज़्यादा मुश्किल वाली बात यहाँ पर जो है वो नहीं है, ठीक है। तो इसको आपको देखना है। इसके बाद जो तीसरा पॉइंट आता है ये है आधुनिक गद्य साहित्य, ठीक है। तो आधुनिक गद्य साहित्य में और क्या चीज़ें हैं, ये तो था आपके पास पहले पहल देखना जो काव्य वाला पोर्शन है, जो हमें डिसाइड किया गया था कि इन इन चीज़ों को पढ़िए, ठीक है। इनको पढ़ के आप जाएंगे, उसके बाद जाएंगे आप गद्य साहित्य में। अब गद्य साहित्य में यूजीसी नेट की का ही पैटर्न फॉलो किया इन्होंने और कुछ भी फॉलो नहीं किया, सिर्फ यहाँ पर कट किया ना तो कुछ और चीज़ की और पेस्ट कर दिया उसको जो बच जाता था इनके पास जुमे में। पांच उपन्यास आपको दिए इन्होंने, प्रेमचंद का गोदान, फणीश्वरनाथ रेणु का मैलांचल, अज्ञेय का शेखर एक जीवनी, भीष्म साहनी का तमस और मन्नू भंडारी का आपका बंटी। ये उपन्यास दिए हैं। बहुत सारे स्टूडेंट सोचेंगे कि भैया अब यही उपन्यास पढ़ने हैं, नहीं, ये तो पढ़ने ही पढ़ने हैं, लेकिन उपन्यास का उद्भव और विकास को अब भी पढ़ना पड़ेगा आपको, पहले भी पढ़ना था, ठीक है। इनको इन्होंने बोला कि इनके बारे में, इनके जो महत्वपूर्ण तथ्य हैं वो ज़रूर पढ़ लेना। पहला काम जो मैं आपके लिए कहूँगा, पहली चीज़ तो ये आप ज़रूर करें कि जितने आपको इस पाठ्यक्रम में निर्धारित जो रचनाएं दी हैं उनके रचना वर्ष आपको ज़रूर याद रख लेने हैं क्रमानुसार के लिए, वो डेफिनेटली आपको आ सकते हैं, जितने भी लगे हुए हैं इनको क्रमानुसार लगाइए। दूसरा काम करना कि इन रचनाओं के रचनाकार याद होने चाहिए और वो आपको डेफिनेटली होंगे। तीसरा काम करना है कि इनकी विषय वस्तुएं क्या हैं इन उपन्यासों की या इन कहानियों की, इन नाटकों की, इन निबंधों की विषय वस्तु जरूर पढ़ के जाना। तीसरी चीज, इनके प्रमुख पात्र कौन हैं, ये डेफिनेटली पढ़ना। अगर आपने ये काम कर लिया ना, डेफिनेटली आपके पास जो है वो बहुत अच्छा आ, मतलब आपको आ, एक अनुभव मिलेगा और अच्छे से आपकी तैयारियां हो जाएंगी, क्योंकि पहले बार जब पेपर होता है तो वो ऐसे ही पूछा जाता है, ठीक है। तो जितने भी रचनाएं हैं विषय वस्तु, रचनाकार, रचना वर्ष, ठीक है, पात्र, ये अच्छे से जानना। फिर उसके बाद और चीज़ों तक जाएंगे आप बाद में कि कौन से पात्र जो हैं वो किस प्रकार के रहे हैं, उनकी विशेषताएं क्या हैं, उनके ऐसे कौन से कथन हैं, कौन सा कथन किसके लिए कहा है। ऐसे प्रश्न यूजीसी नेट में पूछते हैं, लेकिन आपको अपने स्तर को देखना है कि आप किस पेपर को दे रहे हैं, ये चीज़ ध्यान रख लेनी, ठीक है। और सीमित नहीं होना इन तक कि भाई पांच उपन्यास हैं तो पांच ही पढ़ने हैं, बाकियों को भी पढ़ना पड़ेगा, उसके बारे में आपको ऊपर ऊपर से जानकारी जो है वो होनी चाहिए। इनको जो है थोड़ा सा आपको डिटेल में जाना है, कौन से स्त्री पात्र हैं, किस उपन्यास को कितने भागों में डिवाइड किया गया है, खंड तो नहीं है इसमें, ठीक है, वो भी देखने पड़ेंगे, ठीक है। जैसे शेखर एक जीवनी दो भाग में है, लेकिन इसको इसका भाग एक आपको बोला है, भाग एक के भी आगे चार जो पार्ट्स में है वो भी आपको देखना है, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको पहले जाननी है इन उपन्यासों के बारे में, फिर आपके पास दूसरी चीज़ें होंगी, ठीक है, ये याद रख लेना। अब कहानियां आपको दस लगाई हैं, ठीक है। अब दस कहानियां देखिए <clears throat> कौन सी हैं। एक टोकरी भर मिट्टी नेट में भी शामिल है। ईदगाह आपने पढ़ी हुई है, मैट्रिक प्लस टू जब कभी शायद थी हमें, है ना, अब तो I think compulsory Hindi में कॉलेज में भी है, मैं देखता हूँ जब कॉलेज में पढ़ाता हूँ बच्चों को तो वहाँ पर ये कहानी लगी हुई है। आकाशदीप नेट में भी है। पत्नी कहानी नई है, हालांकि जैनेन्द्र कुमार की जो अपना अपना भाग्य लगा है नेट में, यहाँ पर पत्नी लगा दिया। रोज़ यानी कि गैंग्रीन अज्ञेय की कहानी है, ये नेट में भी शामिल है। वापसी भी है। परिंदे उषा प्रियंवदा की है, ठीक है, और सॉरी निर्मल वर्मा की है, लंबी कहा, लंबी कहानी है, नेट में भी है, ठीक है। तीसरी कसम, ये भी वैसी ही कहानी है, देखना बड़ी अच्छी कहानी है, इस पर मूवी भी बनी है, ठीक है, उसको आप देख लीजिएगा। जिंदगी और जोंक अमरकांत की है, पिता जो है वो ज्ञान रंजन की है। तो यहाँ पर नई कहानी है जिंदगी और जोंक, पत्नी और पत्नी, यही है I think, बाकी तो नेट की कहानियाँ यहाँ पर रहेंगी, ठीक है। इनको देखिए और इसको भी आपने वही चीज़ करनी है जो मैंने उपन्यास के लिए बोली, इनको तो आप पढ़ भी सकते हैं, ठीक है। एक एक बार रीडिंग दे दीजिए, कहानियाँ आप इजीली जो है वो आसानी से कर लेंगे, आपको कुछ दिक्कत वाली बात ही नहीं है। वही चीज़ें पढ़नी, विषय वस्तु पढ़नी, किसकी कहानी है, कब लिखी गई थी, किस पत्रिका में संपादित थी, ठीक है, पत्रिका में प्रकाशित थी, संपादित नहीं सॉरी, ठीक है, ये चीज़ जानना है आपको इसके बारे में और कुछ नहीं करना है। कहाँ से देखनी है, आप किसी भी जो वेबसाइट है वहाँ से देख सकते हैं, आप गूगल में सर्च करके इन कहानियों को हिंदी समय डॉट कॉम से भी आप पढ़ सकते हैं इन सभी कहानियों को, ठीक है, वहाँ पर आपको ये मिल जाएंगी, ठीक है। और अगर आप ऐसा भी लिखेंगे ना ईदगाह पीडीएफ, तो आपके पास डाउनलोड हो जाएगी, आप उसको डाउनलोड करके जो है उसको अपने फ़ोन में रख सकते हैं और वहाँ से पढ़ सकते हैं, ठीक है। आसानी से जो है आपको ये सारी चीज़ें उपलब्ध हो जाएंगी, कोई ज़्यादा मुश्किल वाली बात नहीं है। नाटक भी यहाँ पर पांच लगाए हैं, देखना। अंधेर नगरी छोटा सा नाटक है, चंद्रगुप्त थोड़ा सा लंबा है, जयशंकर प्रसाद का है, मोहन राकेश का आषाढ़ का एक दिन है, लक्ष्मी नारायण लाल का जो है एक सत्य हरिश्चंद्र है, धर्मवीर भारती का अंधा युग नाटक है, ठीक है। पात्रों को पढ़ना नाटकों के, ठीक है, ये काम करना ज़रूर, क्योंकि यहाँ से ऐसे ही प्रश्न बनेंगे। इनका जैसे अंधेर नगरी है, कैसा नाटक है, प्रहसन है, ये आपको पता रखना है। पहले भी पढ़ते थे, अब भी पढ़ना पड़ेगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, घबराना नहीं है इसमें, घबरा गए तो फिर तो चकरा गए मतलब।
उसके बाद निबंध है, उसके बाद कुछ जैसे भारतवर्ष की उन्नति कैसे हो सकती है, भारतेंदु हरिश्चंद्र का, ठीक है, ये इसका व्याख्यान टाइप है एक, देखना निबंध की तरह। यहाँ पर देखिए बालकृष्ण भट्ट का शिव शंभू का चिट्ठे, बाल मुकुंद गुप्त का होना चाहिए था, ठीक है। ये नेट वालों ने भी गलती की, यहाँ पर इन्होंने भी गलती कर दी, यानी कि इन्होंने वहीं से पेस्ट करके इसको यहाँ पर रख दिया और कुछ भी नहीं किया, ठीक है। फिर उसके बाद आचार्य रामचंद्र शुक्ल कविता क्या है, ये वहाँ नेट में भी है, यहाँ पर भी है। हजारी प्रसाद द्विवेदी का नाखून क्यों बढ़ते हैं, नेट में भी है, यहाँ पर भी है। महादेवी वर्मा का घीसा है, ये इसका रेखा चित्र है, ठीक है, ज़्यादा लंबा ये नहीं है। विष्णु प्रभाकर की आवारा मसीहा बहुत बड़ी रचना है, मोटी रचना है, इसको पढ़ना तो पड़ेगा, लेकिन इसके तथ्य याद रखना, बाकी चीज़ें छोड़ दीजिए। ये था आपका हिंदी का जो सिलेबस है, देखना पूरा का पूरा सिलेबस। मेन फोकस हिंदी साहित्य के इतिहास के ऊपर रखना, और जो आपको ये चाहे वो निबंध हैं, चाहे वो आलोचना, आलोचना नहीं सॉरी, आपके कुछ अन्य विधाएं दी हैं, नाटक दिए हुए हैं, ठीक है, इसको आपको साथ साथ में पढ़ना है, ठीक है। बाकी तो वही चीज़ें पढ़नी पड़ेंगी जो पहले पढ़ते थे। घबराने वाली बात कहाँ है इसमें, बिल्कुल भी घबराना नहीं है। अगर घबरा जाएंगे तो नहीं चलेगा काम। ये आपको आसान है इवन, और ये वाला पोर्शन अच्छे से करेंगे तो डेफिनेटली आपको यहाँ से प्रश्न आएंगे, ठीक है। कहानियाँ, उपन्यासों के बारे में जो चीज़ें मैंने आपको बताई, जो मेन मेन बातें मैंने बताई, उनको फोकस कीजिए। निबंधों के बारे में भी यही चीज़ देखिए, ठीक है। शिव शंभू के चिट्ठे में कितने पार्ट्स हैं, किसके लिए लिखी थी, ये चीज़ पढ़िए। भारतवर्ष की उन्नति कैसे हो सकती है, किस विधा की रचना है, कब लिखी गई थी, ये चीज़ पहले पढ़नी है, फिर इनको जानना है। कविता क्या निबंध की पंक्तियां आ सकती हैं, ये बहुत लंबा निबंध है और आचार्य रामचंद्र शुक्ल के निबंधों से ज़रूर प्रश्न आते हैं। पहले पहल हिंदी के विद्यार्थी को अगर हिंदी साहित्य को जानना है सही मायने में, न सिर्फ हिंदी साहित्य को बल्कि साहित्य के बारे में जानना है, तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल के इस निबंध को जो है वो ज़रूर पढ़ना चाहिए कि कविता क्या है, क्योंकि यहाँ से प्रश्न बनने की संभावनाएं ज़्यादा होती हैं। ये चीज़ आप ध्यान में ज़रूर रखिएगा, ठीक है। और अब आपको तय करना है कि आपका मुश्किल था या ईजी है। मेरे हिसाब से तो नेट वालों के लिए तो बहुत ईजी होगा, क्योंकि वो तो इस सिलेबस से पहले वाकिफ थे। अब जिन बच्चों ने नेट भी किया हुआ है और बीएड भी किया हुआ है, देखना उनके लिए आसान हो जाएंगी चीज़ें, क्योंकि उनको पता है कि ये सिलेबस वैसा ही है, ठीक है। इसमें कोई उनको, उनको तो ज़्यादा देखना ही नहीं था, वो पहले भी जो है अपने सब्जेक्ट में काफ़ी महारत हासिल किए हुए हैं। लेकिन जो लोग नेट नहीं हैं या फिर जो लोग सिर्फ पीजीटी पर फोकस कर रहे थे, वही लोग हैं जो मुझे मैसेज भी कर रहे हैं कि सर एकदम से सिलेबस चेंज ऐसा आ गया तो अब क्या करें। कुछ भी नहीं करना है, पढ़ना है। पढ़ना कैसे है मैंने अभी बता दिया, कौन सी रचनाएं कैसे पढ़नी है। आपने हिंदी साहित्य का इतिहास पूरा कंप्लीट पढ़ लिया है, अब सिर्फ जो नई एडिशनल जो चीज़ें आपको ऐड हुई हैं उनको अच्छे से देखिए। नई का मतलब है कि जो आपको स्पेसिफिक करके दे दिया कि इन उपन्यासों को, इन नाटकों को, इन कहानियों को, इन निबंधों को पढ़िए, इनसे आपको बहुत सारे प्रश्न रहेंगे। और जो कविता वाला पोर्शन है वहाँ से आपको थोड़ी थोड़ी चीज़ें देखने की ज़रूरत है, ठीक है। अब अगर आप हमारे साथ लाइव क्लासेस लगाना चाहते हैं तो आप जो है आ, हमारे साथ व्हाट्सएप के ज़रिए जो है वो जुड़ सकते हैं। हमारा नया कोर्स जो है हमने शुरू कर दिया है, अभी पाँच तारीख थी तो सिलेबस थोड़ा सा लेट चेंज हुआ, तो अब आगे इसके लिए हम आपको बढ़ा देंगे। तो ये हमारा Whatsapp number रहेगा, इस पर आप जो है हमें व्हाट्सएप कीजिएगा, ठीक है। तो इस पर आप व्हाट्सएप करके हमारी लाइव क्लास के साथ जुड़ सकते हैं। हम सिलसिलेवार करके एक एक चीज़ यहाँ पर आपको करवा देंगे, शुरू से लेकर के अंत तक जो भी आपका सिलेबस है आपको कहीं भी इधर उधर नहीं जाना पड़ेगा आपको, और अच्छे से आपकी तैयारियां हो जाएंगी, आपको ए टू जी जो है वो सब चीज़ें मिल जाएंगी, ठीक है। तो ये था आपका हिंदी वाला जो पोर्शन जिसको आपको करना है। अब इसके बाद पार्ट टू है बीएड पोर्शन। अब देखिए अगर बीएड के दौरान किसी ने अच्छे से पढ़ा होगा तो डेफिनेटली उसके लिए तो ये हो जाएगा, पर जिस किसी ने अगर कुछ भी यहाँ से नहीं देखा है तो यूजीसी नेट की केवीएस मदान की बुक है, उसको अच्छे से आप पढ़ सकते हैं, उसमें आपको ये टॉपिक्स मिल जाएंगे। मेन मेन टॉपिक जितने भी लगे हैं, चाहे देखिए फाउंडेशन ऑफ एजुकेशन सिस्टम, इसको पढ़ना होगा, चाहे फिर टीचर एंड रिलेटेड जो एस्पेक्ट्स हैं इनसे संबंधित कुछ चीज़ें हैं, ठीक है, टीचिंग के कॉन्सेप्ट वगैरह जो रहे हैं टीचिंग टीचर एजुकेशन के, ठीक है। पेडागोजी है यहाँ पर कि आप पहले भी पढ़ते थे, एलटी कमीशन के लिए पढ़ना ही पड़ता था, टीचिंग साइकोलॉजी जो है, ठीक है, कम्युनिकेशन स्किल्स, नेट नोट में ये सारी चीज़ें दी हुई है, देखा देखना मेथड ऑफ टीचिंग। तो केवीएस मदान की बुक ले लीजिए, जो हिंदी में पढ़ना चाहता है वो हिंदी में उसको पढ़ सकता है, जो अंग्रेजी में पढ़ना चाह सकता चाहता है तो अंग्रेजी की बुक भी उसको ले सकता है। और बीएड की जो आपकी किताबें हैं ना पुरानी वाली, उनको एक बार ज़रूर देखिएगा, उनसे आपको ये चीज़ें मिलेंगी, बहुत सारे टॉपिक उसमें आपको निकल जाएंगे। Information and technology and teaching learning process, ये भी नेट की बुक से आपको मिलेगा, तो इनको वहाँ से आप देख लीजिएगा, बीस नंबर का है, ठीक है। अब ये मान के चलना है कि आपको लगभग सिक्सटी परसेंट तक सोचना है अगर आप जनरल के हैं। सिक्सटी परसेंट का मतलब ये है कि आपको लगभग लगभग सिक्सटी से सेवेंटी का टारगेट रखना है अपने सिलेबस में ही, अपने सब्जेक्ट में ही, क्योंकि वो आपके लिए हेल्प करने वाला है, ठीक है। दूसरा तो सबके लिए सेम है। अब नेट की तरह आप लोगों ने आज तक तो नहीं पढ़ा होगा, लेकिन अब पढ़ना पड़ेगा थोड़ा सा। फर्स्ट पेपर क्या है ना जो था वो आपको इस सेकंड पोर्शन के लिए थोड़ा पढ़ना पड़ेगा। बाकी फोकस ये कीजिए कि अगर अस्सी नंबर आपके सब्जेक्ट में आ रहे हैं, ठीक है, अस्सी नंबर नहीं सॉरी अस्सी क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है, तो आप क्या करेंगे, अस्सी में से टारगेट ये रखिए कि हमने सेवेंटी क्वेश्चंस ऐसे करने हैं कि जो हमारे कहीं नहीं जाते, क्योंकि इसमें जितना ज़्यादा मेहनत आप करेंगे उतना आपके लिए अच्छा रहेगा, ठीक है। अगर आपने यहाँ पर सिक्सटी फाइव से सेवेंटी के बीच में पहुंचने की कोशिश कर दी तो आपको कोई भी हरा नहीं सकता। फिर आप जो है सेकंड पोर्शन से जितना खींच सकते हैं वो खींच लीजिए, क्योंकि उसमें आपकी संभावनाएं गलत होने की ज़्यादा है, क्योंकि वहां पर प्रश्न आएंगे, देखना वो कोई तथ्यात्मक प्रश्न नहीं आएंगे, वो साइकोलॉजी से संबंधित प्रश्न आएंगे, तो वहां पर वैसे ही प्रश्न आते हैं। देखना जो आपके स्किल्स को चेक करेंगे कि आप में कितना जो अनुभव है या आप में कितनी क्षमता है कि आप किस चीज़ को कैसे उत्तर देते हैं किसी का। जैसे टीचिंग साइकोलॉजी का है तो उसका कितना नॉलेज है आपको टीचिंग का, भाई वो चीज़ यहाँ पर कम्युनिकेशन, तो उसको आप एकदम से याद नहीं रख सकते, है ना। तो ये चीज़ें आपको अपने सब्जेक्ट को जो है वो ज़्यादा बेहतर करना है। कोशिश कीजिए कि 70 तक आप कैसे भी करके या 60, 65 तक आप कैसे भी करके अपने ही सब्जेक्ट में पहुंच जाएं, ताकि आपको दूसरे पोर्शन से उतना ज़्यादा देखने की ज़रूरत ना हो। ठीक है, अपने में अगर ये जो अभी हिमाचल प्रदेश का कॉलेज कैडर का जो एग्ज़ाम हुआ है देखना, उसके एक्सपीरियंस के आधार पर अगर मैं कहूँ तो मैं देखूँगा, मैं देखता हूँ कि अगर बहुत सारे लोग ऐसे थे जिन्होंने जीके वाले पोर्शन को छोड़ के अपना लिटरेचर ही लिटरेचर देखा और लगभग 80 क्वेश्चन वहाँ पर भी थे, 80 से 84 के बीच में देखना, और 16 क्वेश्चन वहाँ पर दूसरे थे। बहुत सारे लोगों ने वो 16 क्वेश्चन छोड़ दिए और सिर्फ अपने सब्जेक्ट के ऊपर फोकस किया और वो लोग जो है सिलेक्शन ले गए। ठीक है, तो ऐसी ही चीज़ आपको भी करनी है कि अगर आपका सिलेबस अच्छा हो जाता है, अपना सब्जेक्ट अच्छा हो जाता है। अब कॉलेज कैडर में आप देखेंगे कि वहाँ पर परसेंटेज 60 के आसपास थी, तो अगर आप यहाँ पर 60 65 क्वेश्चन जो है वो कर लेते हैं जैसे तैसे, तो आपको नेगेटिव मार्किंग भी है ऊपर पेपर में, तो उसके बाद आपको उसमें कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं करना है, आपको अड़िग रहना है कि नहीं इतनी परसेंटेज जा सकती है और पीजीटी में तो नीचे आएगी परसेंटेज, ये श्योर है। ऐसा नहीं है कि नेगेटिव मार्किंग तो ऊपर जाएगी, इतना ऊपर नहीं जाएगी क्योंकि इसमें सारे ही लोग नेट के नहीं हैं, ये भी ध्यान में रख लेना है। जिसने नेट किया वो आधे से ज़्यादा लोगों ने, कईयों ने बीएड नहीं किया है। ठीक है, तो ये भी आपको घबराने वाली बात नहीं है कि नेट वाले आ जाएंगे तो हम नहीं कर सकते, आप डेफिनेटली कर सकते हैं कि आपने पहले अपनी तैयारियाँ की हुई हैं। ठीक है, तो ये चीज़ आप अपने दिमाग से निकाल लें कि आपसे नहीं होगा, क्योंकि कोई भी लक्ष्य कहते हैं कि मनुष्य के साहस से बड़ा नहीं और हारा वही जो लड़ा नहीं। तो आपने लड़ना है और जितना हो सके उतना आपको जो है पढ़ना है। ठीक है, और अपने सिलेबस को खाना है और जितनी भी चीज़ें लगी हैं इनको एक बार पढ़िए, डेफिनेटली आपके पास अच्छा हो जाएगा। और जो दूसरा पेपर है, दूसरा पोर्शन है यहाँ पर, इसके लिए यूजीसी नेट के फर्स्ट पेपर से आपको हेल्प हो जाएगी केवीएस मदान वाली बुक से। और बीएड की अपनी जो किताबें हैं उनको लीजिए, जितने टॉपिक मिलते हैं उन टॉपिक्स को अभी फिलहाल पढ़िए और जो नहीं मिल रहा है उसको छोड़ के अपने मेन सब्जेक्ट के ऊपर जो है वो क्या कीजिए, फोकस कीजिए। जितना ज़्यादा अपने मेन सब्जेक्ट का आप रिवीजन करेंगे उतना ज़्यादा बेहतर आपके लिए रहने वाला है। नई चीज़ से घबराना नहीं है, ये नई नहीं है, ये आपके सिलेबस में ही थी, इसको बाहर उन्होंने सिर्फ हाईलाइट किया है कि ये चीज़ें पढ़िए और आपके लिए जो है अच्छा हो जाएगा। I hope आप सब लोगों को बात समझ में आ गई होगी कि मैं क्या कहना चाहता हूँ। अगर आप अच्छे तरीके से, बेहतर तरीके से तैयारियां करेंगे तो डेफिनेटली ये जो आपका कमीशन है ये आपके कदम चूमेगा। तो आज के लिए फिलहाल इतना ही, जल्द मिलेंगे हम एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।